नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ संदीप और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पिक्सल photography. तो दोस्तों, इंडिया में लॉन्च हो चुका है सोनी का नया मॉडल A7S III। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसी के स्पेसिफिकेशंस और इसके की Features के बारे में, और हम बात करेंगे क्या ये इस प्राइस रेंज में, जिस प्राइस रेंज में ये इंडिया में लॉन्च हुआ है, क्या ये वर्थ है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ ऐसे बड़े चेंजेस के बारे में जो कि सोनी ने इस कैमरे में न्यू रिलीज़ किए हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो जो लोगों की सबसे बड़ी शिकायत थी सोनी को लेके कि भाई इसमें फ्लिप आउट स्क्रीन क्यों नहीं होती, तो सोनी ने आपकी वो डिमांड सुन ली है। तो जी हाँ दोस्तों, Sony A7S III में आपको मिलेगी आर्टिकुलेटिंग स्क्रीन। जी हाँ दोस्तों, तो आप भी कैनन के कैमरास की तरह अब इसको आर्टिकुलेट कर सकते हैं, आप इसको अपनी मर्जी से सेट कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा एक फीचर होता है किसी व्लॉगर के लिए, किसी सिनेमेटोग्राफर के लिए। बिकॉज जब भी आप किसी ऐसी कंडीशन में शूट करते हो, अगर आप डाउन एंगल शूट कर रहे हो, आप किसी ऐसी जगह से शूट कर रहे हो कि आपको स्क्रीन देखना पॉसिबल नहीं हो पाता, वहाँ ये आर्टिकुलेटिंग स्क्रीन बहुत काम आती है। तो ये बहुत बड़ा चेंज है जो सोनी ने अपने इस कैमरे में लाया। और जी हाँ दोस्तों, ये सोनी का पहला ऐसा कैमरा होगा जिसमें आर्टिकुलेटिंग स्क्रीन है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके दूसरे और बड़े चेंज के बारे में, जो कि है 4K 120 FPS। तो जी हाँ दोस्तों, आप इसमें 4K 120 FPS shoot कर सकते हैं। तो दोस्तों आप समझ सकते हो कि अभी तक सिनेमैटिक कैमराज में लोग 60 FPS से ही अपने शूट करते थे और 60 FPS भी बहुत अच्छा आपको क्वालिटी देता था, एक बहुत अच्छा स्लो मोशन आप क्रिएट कर सकते थे। तो अब आपको 4K में 120 FPS मिल रहा है। तो आप सोचिए कि आप इससे कितना अच्छा एक सिनेमैटिक स्लो मोशन एक क्रिएट कर सकते हो और 120 फ्रेम्स पर सेकेंड एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट होता है किसी भी कैमरे के लिए, वो भी 4K पे। प्लस ये आपको 16 बीट पे RAW वीडियो फुटेज देता है। जी हाँ दोस्तों, RAW वीडियो फुटेज मतलब कि आप इसको, जैसे कि हम अपनी इमेजेस के साथ करते थे, जब हम RAW पे शूट करते हैं तो उसमें हमें बहुत ही ज़्यादा हाई dynamic range मिलती है, जिसकी वजह से हम शेडोज़ और हाईलाइट को बहुत अच्छे से कंट्रोल कर पाते हैं। वैसे ही अब इसमें आप 16 बिट पे आप RAW वीडियो शूट भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सोचिए अगर 16 बिट आप RAW शूट कर रहे हैं तो आप पोस्ट प्रोसेसिंग में इसमें कितना कलर एनहेंसिंग कर सकते हैं और कितना ज़्यादा आपको इसमें dynamic range मिलेगी। और दोस्तों तीसरा बड़ा चेंज, जी हाँ दोस्तों, जिसके बारे में बहुत से लोग शिकायत करते थे, वो है सोनी के मेन्यू सिस्टम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सोनी के मेन्यू सिस्टम से बहुत लोगों को हमेशा से प्रॉब्लम रही है, बिकॉज इट्स मतलब अगर आप उसके मेन्यू सिस्टम को चेक करोगे, इट्स लाइक विकीपीडिया, आपको समझ में नहीं आएगा। अभी भी अगर मैं इसको डेढ़ दो साल बाद भी यूज़ कर रहा हूँ, स्टिल मुझे इसके सारे पेजेस याद नहीं है कि कौन सी सेटिंग्स किस पेज पे है। तो दोस्तों A7S III में जी हाँ आपको मिलेगा इजी मेन्यू सिस्टम। जी हाँ दोस्तों, सोनी ने इस बार अपना मेन्यू सिस्टम पूरा इजी कर दिया है। जो आपको मेन्यू सिस्टम मिलेगा वो एकदम इजी है। प्लस आपके लिए एक और बड़ी खबर है, जी हाँ दोस्तों, आपको मिलेगी अब फुली टच स्क्रीन। पहले जो हम टच स्क्रीन सोनी की यूज़ करते थे, हम सिर्फ फोकस करने के लिए और जूम करने के लिए हम इसे यूज़ कर पाते थे, लेकिन अब सोनी इसमें आपको फुल टच स्क्रीन दे रहा है। जी हाँ दोस्तों, जिसके मदद से आप इसका सारा मेन्यू भी आप टच स्क्रीन से चेंज कर सकते हैं, जैसे आप अपने स्मार्टफोन्स में कर सकते हो। तो दोस्तों ये इसका एक और बहुत ही बड़ा चेंज था और ये चेंज रियली वर्थ है, क्योंकि इसके मेन्यू सिस्टम से और इसकी टच स्क्रीन से बहुत लोगों को प्रॉब्लम थी। तो सोनी ने माइट भी ये सारी शिकायत अपने कस्टमर्स की सुनी है और अपने कैमरा में ये चेंज लाया है। और दोस्तों ये है पूरी तरीके से वेदर शील्ड। तो जी हाँ दोस्तों, आप इसको अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस में भी आप इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो बहुत ठंडा एरिया हो, चाहे बहुत आपका सीज़न बहुत ज़्यादा वार्म हो, आप समर्स में विंटर्स में आप इसको इजीली कैरी कर सकते हो, आप इसको इजीली रख सकते हो। ये फुली वेदर शील्ड है।
और दोस्तों इसकी जो एलसीडी है वो 1.44 मिलियन डॉट के साथ आपको इसमें मिलेगी। सो आप सोच सकते हो कि इसकी एलसीडी की क्लियरिटी क्या होगी। उसके बाद एक और चीज़ की बात करते हैं, इसका ईवीएफ। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि सोनी ने क्लेम किया है कि इसका ईवीएफ 9.44 मिलियन डॉट, आप सोच सकते हैं 9.44 मिलियन डॉट के साथ इसका ईवीएफ आया है। जी हाँ दोस्तों, तो ईवीएफ इतना क्लियर होगा जो आप आपके रियल कंडीशन जो आपके खुली आंखों से आप देख रहे हो वैसा ही वो आपको ईवीएफ में शो करेगा। प्लस दोस्तों आपको इसमें मिलेगा आप 10 bit 4.2.2 इंटरनली। जी हाँ दोस्तों, हम इसके पहले के जो सोनी के कैमरास थे उसमें हम 8 बिट तक शूट कर सकते थे, अब ये हमको प्रोवाइड करेगा 10 बिट। तो आप सोच सकते हो कि जब हम 8 बिट, वैसे तो कहने को 8 बिट और 10 बिट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन अगर आप कलर रेंज की बात करें तो इट्स अ ह्यूज डिफरेंस। तो जी हाँ दोस्तों, अब आप इसको 10 बिट के साथ भी शूट कर सकते हैं। और दोस्तों इसका एक और बड़ा चेंज है, वो है नो ओवर हीटिंग इश्यूज। जी हाँ दोस्तों, सोनी क्लेम करता है कि इसको आप वीडियो रिकॉर्डिंग मोड पे भी आप इसको कितना भी आप इसको नॉन स्टॉप भी यूज़ करते हो, इसकी बैटरी लाइफ ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ये ओवर हीट नहीं करेगा। जी हाँ दोस्तों, ये तो हमें यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन सोनी जो क्लेम कर रहा है वो ये कर रहा है कि इसमें ज़ीरो परसेंट ओवर हीटिंग इश्यूज़ हैं। और दोस्तों एक और इसमें चेंज है तो वो है दोस्तों इसकी हायर आईएसओ रेंज। जी हाँ दोस्तों, आप सोच सकते हैं अब ये 80 से स्टार्ट होके 102400 तक का आपको मिलेगा, जो कि आपके पिछले कैमराज में 100 से स्टार्ट होता था। आप सोच सकते हो कि आपको ये नाइट के टाइम कितनी अच्छी आईएसओ रेंज देगा और कितना ज़्यादा इसमें आपको dynamic range मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जो एक्सपेंडेड होके 409600 तक जाता है। और दोस्तों अब बात करते हैं इसकी बैटरी लाइफ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसकी बैटरी लाइफ जैसे कि सोनी क्लेम कर रहा है कि आप इसमें two hours non stop 4K shoot कर सकते हो, तो आप सोच सकते हो कि अगर आप इसको ब्रेक ले लेके अगर आप शूट कर रहे हो तो आप इसको कितना ज़्यादा, मतलब आप होल डे इससे शूट कर सकते हो। और ये प्लस आपको 510 शॉट्स भी देता है। जी हाँ दोस्तों, तो इसकी बैटरी लाइफ भी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों आप चाहें तो इसमें दो बैटरी यूज़ करके आप नॉन स्टॉप इससे आपके वेडिंग्स हो, आपका कोई बहुत बड़ा इवेंट हो, आप इजीली शूट कर सकते हो। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं सबसे मेन मुद्दे के बारे में, जिसका जिक्र मैंने सबसे लास्ट में किया है। जी हाँ दोस्तों, वो है इसकी photography परफॉर्मेंस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये एक्चुअल में एक 12 मेगापिक्सल सेंसर वाला कैमरा है। तो 12 मेगापिक्सल अगर आप प्रोफेशनली photography करते हो, अगर आप प्रिंट शूट्स करते हो, आप कैटलॉग शूट्स करते हो या आप एड कैंपेन्स के लिए शूट करते हो, तो दोस्तों जी हाँ दोस्तों, ये डेफिनेटली photography या प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स के लिए ये कैमरा नहीं है। ये कैमरा मेनली वीडियोग्राफर्स, सिनेमेटोग्राफर्स और जो कि ट्रैवल शूट्स करते हैं, जो कि व्लॉगिंग करते हैं, ये उनके लिए है। तो दोस्तों आप ज़रूर इससे photography कर सकते हो, लेकिन अगर आप प्रिंट के लिए करते हो तो आप इसे इतना ज़्यादा यूजेबल नहीं मान सकते, बिकॉज 12 मेगापिक्सल सच में कम होता है, उतना कम नहीं होता। वैसे तो इसमें 12 मेगापिक्सल करके इसका जो पिक्सल साइज़ है वो बढ़ाया गया है, लेकिन तब भी वो प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स के लिए इनफ नहीं है। लेकिन दोस्तों ये जो कैमरा है ये मेनली वीडियोग्राफर्स के लिए है, सिनेमाटोग्राफर्स के लिए है। और दोस्तों जो इसकी आईएसओ रेंज है और जो इसकी हाई dynamic range है वो बहुत ही अमेजिंग है। जी हाँ दोस्तों, और इसका जो लो लाइट परफॉर्मेंस है वो आपको बहुत ही अमेजिंग मिलने वाला है। इसमें आपको 15 स्टॉप तक की dynamic range मिलेगी। आप सोच सकते हो कि ये लो लाइट में कैसा परफॉर्म करेगा। तो दोस्तों अभी आप इन सारे की Features को माइंड में रख के आप एक बार सोच सकते हो कि आपको ये कैमरा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। और अब हम बात करते हैं सबसे मेन पॉइंट की, जो है इसकी प्राइस रेंज। जी हाँ दोस्तों, तो Indian market में ये लॉन्च हुआ है three lakh thirty five thousand around something कुछ इसका प्राइस है, जो कि Indian market के हिसाब से मुझे लगता है एज अ माय ओपिनियन कि थोड़ा ज़्यादा है कि कैमरा अगर टू लैख फिफ्टी थाउजेंड तक शायद होता तो मैं भी इसको बाय करने की सोचता, लेकिन three lakh thirty five thousand is a huge amount. Definitely अगर आप एक वीडियोग्राफर और एक सिनेमेटोग्राफर हो तो आप आग बंद करके इस कैमरे को ले सकते हो, लेकिन इसकी जो प्राइस रेंज है शायद सोनी को कुछ कम रखनी चाहिए थी। तब भी जो इसके Features हैं और जो सोनी ने इसमें चेंज लाए हैं इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये वर्थ है। तब भी Indian market में ये कितना सक्सेस हो पाता है या नहीं हो पाता, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम इतनी ही बात करेंगे और दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।